लदाफपर चीनी सेना को पांच मईई से पहले कि स्थिती में पहुँचाने के लिए बाचीत भले जारी है लेकिन 15 जून की रात को जो धोका चीन ने भारत को दिया है उसका बदलाब भारत चीन से चुन-चुन कर ले रहा है तभी तो चीन को भारत की तरफ से जटके पर जटके लग रहे है और चीन भले ही दिखाए नहीं लेकिन भारत का इतना बड़ा बाजार है यहाँ चीनी आप्स को बैंग करना, चीन के साथ किये गए करार को खत्म करना चीन के लिए काफी बड़े जटके हैं लेकिन गो इस बात को कभी स्वीकारेगा नहीं, यह लग बात है। खेर अब भारत चीन को एक और बड़ा जटका देने जा रहा है। BSNL और MTNL ने चीन के साथ अपने 4G Tender को रद कर दिया है। अब दोबारा से नया Tender जारी किया जाएगा। नये Tender में मेक इन इंडिया और भारत ये टेकनॉलजी को प्रोचसाहन देने के लिए प्रापधान होंगे। दरसल यही दोनों कमपनिया हैं जिन पर सबसे ज्यादा चीनी प्रोड़क्ट खरीदने का आरोप लगा था। जिसके बाद सरकार ने MTNL और BSNL को चीन की कमपनियों से सामान खरीदने से परहिस करने के लिए कहा था। टेलेकॉम मंत्राले ने कहा था। 4G फेसिलिटी के अपग्रडेशन में किसी भी चाइनीज कमपनियों के बनायों करणों का इस्तमाल ना किया जाए। पूरे टेंडर को नए सिरे से जारी किया जाए। सभी प्राइवेट सर्विस ओपरेटर्स को निर्देश दिया कि चीनी उपकरनों पर निर्भरता तेजी से कम की जाए। जिसके बाद MTNL और BSNL ने चीन के साथ अपना टेंडर रद करने जैसा बड़ा फैसला लिया। इससे पहले चीन को जोरदार छटका देते हुए रेलवे चार्शो एक्टर करोड रुपे का उसके साथ सिग्नलिंग प्रोजेक्ट रद कर चुका है। MMRDA ने मोनोरेल से जुड़ी चीन की दो कमपनियों का टेंडर भी रद कर दिया है। BSNL ने करार खत्म किया उससे चीन को निश्चित तोर पर जोरदार छटका जरूर लगा होगा।